Hello everyone, welcome to Lucky Education और आज हम स्टार्ट करेंगे चेप्टर नमर 5 Security in Contemporary World Class 12 की Political Science बुक है आपकी Contemporary World Politics ये लास्ट चेप्टर बचा हुआ, Class 12 का इसके बाद हमारे सारे चेप्टर कम्प्लीट हो जाएंगे आज का जो लेक्चर है इसमें हम दो टॉपिक हम डिसकस करेंगे कि पहला Security कीसे कहते है, Security का मतलब क्या है दूसरा हम जानेंगे Security का एक Notion जिसका नाम है Traditional Notion हालनकि Security के दो Notion होते हैं, दो धाड़ाएं होती है एक तो होती है Traditional Notion और दूसरा होता है Non-traditional Notion और Traditional में भी आज हम देखेंगे External क्योंकि traditional में भी दो प्रकार की धार्णा है एक तो external और एक है internal ठीक है इसके अलाबा आपको मैं जानकारी के लिए बता दू क्लास 12 की जियोग्रोफी क्लास 12 की पॉलिडिकल साइंस दोनों complete प्लेलिस्ट में बना रखी हैं complete levels uploaded है कोई भी topic आप देख सकते हो पूरा chapter बढ़न ज्यादा फोकस है national security डेश की सुरक्षा पर ज्यादा फोकस है आलांकि आपकी personal security की भी बात रहती है आप अपने personal label में भी आप मतलब security लोग लगा के रखते हो ताकि कोई चीज कोई आपकी कोई मतलब personal चीज़ों को कोई देख ना ले privacy को खतरा ना हो right security मतलब क्या कोई भी खतरे से आपकी सुरक्षा किसी भी टाइप का खतरा हो आपके घर में भी आप देखो gate पे लोग लगा के रखते हैं gate को घर में CCTV केमरा लगा के रखते हैं ताकि कोई unnecessary आ ना जाए ना और कोई इनी चीजों से बचने के लिए हम gate लगा के रखते हैं plus security केमरा भी लगा के आप देखो हर कोई मतलब business जो है कोई भी रन कर रहा है कोई industry है कोई factory है वहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं लोग personal security के लिए security गार भी रखते हैं यह प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर भारत के जो भी है यह प्राइम प्रसीडेंट देखो उनकी बहंकर लेवल की security ह होती है जड़ प्लस security और यह सारी चीज़ें आपने सुनींगी ताकि उनको कोई मार ना सके जितनी भी government offices होती है उसके बहार आप देखो force लगी रहती है that is also security प्लस अपना प्यारा भारत के अगर आप बात करें तो भारत में भी दो तरह के हम security की बात करते हैं एक तो देश कर रही है तो तीरों प्रगार की हमारी जो armed forces हैं यह भी क्या provide गरा रही है हमें security पर प्रोवाइड गरा रही है ताकि हम चैन से रह सकें तो समझो कितना multi-dimensional concept है security है ना बहुत important है हर किसी को प्रभावित खड़ता है just imagine अगर भार से attack हो जाए तो इससे खतरा कितना है आज ज सब किस वज़े से हो पाराय क्योंकि हमारी national security जो है बहुत ज्यादा strong है हमें कोई खतरा नहीं है ऐसा नहीं है कि हमें मतलब जब से देश आइलाद हुआ है खतरा ही नहीं है पास्त में हमने खतरे देखें आपको बता होगा भारत के अब तक कई बार लडाईयां हो चुकी ह दूसरे देशों के साथ खासकर दो पड़ोसी देश हमारे बहुत ज़्यादा हमें परिशान करते हैं एक तो है पाकिस्तान दूसरा है चाइना चाइना से हमारी लडाई हो गई थी 1962 में आपको बता है बहुत सारी हमारी जमीन भी चली गई थी वापे पाकिस्तान से कई बा कोड़े क्लैस तो चलती रहते हैं तो यह भी हमारे लिए क्या खत्रा है अगर सजस्ट इमेजिन अगर यह दुसमन अपने मतलब मनसुवों में काम्याब हो जाएं तो फिर कितना बड़ा समश्चा आ सकती है हमारे लिए पास्ट में भी आप देखो हरत दिस पर अंग्रे ज सकते हो इंडेपेंडेंस नहीं ति किसी भी टाइप की यह अपने पास कह सकते हो कोई सोबरेंटी नहीं थी हमारी सरकार वो नहीं कर सकती थी तो ये जो वैलू जे सारी चीजे हमारी कंप्रोमाइज drawer ऐन dönE पारत घृ लियों था जब हम गुलाम हो गए-थे तो इन सब चीजों को हम बोलेंगे, core values, क्या बोलेंगे, core values, हर देश की अपनी core values होती है, manly जैसे इस में, freedom, independence, sovereignty, equality, culture, तो ये core values क्या होती है, हट होती है, जब security पर क्या पहुंचती है, चोट पहुंचती है, खतरा पहुंचता है, तो समझ गयोंगे, आप security का क्या मतलब है, security मतलब सुरक्षा, किस से सुरक्षा वाई साव, threat, खतरों से सुरक्षा, हालनकि आप देखो, आप चलते हैं, तब भी दिक्कत आती है, आप जाते हो, तो आपको डर रहता है, आप पह दल जा रहे हो, बात कर रहे हो, मुवाइल पर कोई मुवाइल सियंगे ना ले जाए, महिलाओं को मतलब खतरा रहता है, कोई उनको परिसान ना करे, या उनकी चे निसने चिंगना कर ले तो मतलब खतरा तो हर जगे पर मगर यहां पर हर खतरे की बात नहीं कर रहे है ऐसे तो फिर समझ चाह जाएगी हम बात कर रहे है जो बड़े खतरे हैं जिसे बहुत ज़्यादा नुक्सान हो सकता है बहुत ज़्यादा लोगों को नुक्सान को सकता है जैसे आज गी डेड में एक टेररिजम ले लो यह खतरनाक वाली है इसके हम बात करेंगे टेररिजम की बात करेंगे बहुत बड़ा नुक्सान होता है भारत को खुद इसका विक्टिम रहा है कई बार हम पर टेररिस्ट अटेक हुआ है तो इसको लेकर हम बहुत ज़्यादा सेंसेटिव रहते हैं सरकार की कई सारी डेपार्टमेंट हैं चीक है तो शुरू करते हैं चेप्टर की शुरुआत इंट्रोड़क्शन के साथ ही तो बड़ इस सिक्योर्टी अपने सरकार को मतलब एक परकार से अपने टेरिटोरियल इंटेगरिटी को बचाना कि कोई हमारी सीवा में गोसना जाए पिलस हमारी इंडेपेंडेंस को फीडम को बचाना पिलस हमारी सोवरेंटी को बचाना ये क्या है core values है, तो security मतलब खतरों से आपकी freedom और security क्या करती है, हमारी core values को protect करती है, security only relates to extremely dangerous threats, यहाँ पर हम security के बात कर रहे हैं, यह कह रहे हैं कि extremely dangerous, ऐसे खतरे जिन से हमें बहुत, ऐसे मतलब खतरे जिन से हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता उनकी हम बात कर रहे हैं, which could endanger our core values, जो हमारी core values को नुकसान पहुचा सकती है, उनी threats की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर हर प्रकार की threat की बात नहीं कर रहे हैं, right अब है notions of security अच्छा मैं एक चीज़ और बतायता हूँ, आपको basics के लिए अपना याद होना चाहिए, भारत देश में दो प्रकार की बात करते हैं, security की, एक तो देश के बीतर जिसको हम बोलते है, internal security, internal security, आपने देखा हूँगा हर राज में भारत में, हर state में, internal security की जिम्मेदारी जो होती है, उहाँ पर पुलिस मतलब समालती है, और internal security अगर central government में बात करें, तो कौन handle करता है, home ministry, इसको handle करती है, home ministry, comment करके बताऊ भाई, भारत में home minister कोन है, दूसरा एक होती है, external security, external मतलब border की security, border पाले अपनी अलग forces होती है, अब border की security की जिम्मेदारी किसकी है, यह होती है, हमारी defense ministry की दिहान देना, देश के बीतर क्या चल जाए, उसकी जिम्मेदारी किसकी, home ministry, और border पर पड़ोसी देशों से, दुस्मनों से बचाने के लिए, कौन सी security आपकी, आपकी external security और external security की जिम्मेदारी यह आपकी किसकी defense ministry की, right, तो यह जो armed forces है, यह जन्रली किसके अंदर आती है, defense ministry के अंदर आती है, police और यह paramilitary forces है, यह किसके अंदर आती है, home ministry के अंदर आती होरे, यह दोनों मिलके, भारत की security की जिम्मेदारी समालते है, right, comment करके बताना है, home minister कोन है, defense प्लस ये भी comment करका बताना है भारत के first home minister और first defensive minister कौन थे अब security की nocixon's का मतलब धाणा है कितने type की security होती है दो type की security होती है एक तो होती है external security एक उती है internal security यह तो मैंने एक general भी बताया है मागर यहाँ पर जिन धाणाओं की बात करें वो बात करने एक तो traditional और एक non-traditional traditional मतलब बहुत लंबे समय से हमारी क्या धाना रही है security मतलब कोई military attack ना हो जाए military attack जो है इसको हम लेके चलते है traditional security में मगर non-traditional मैज नए-नए challenges की बात करते है जैसे मान लोग कहीं पर poverty बहुत ज़ादा है गरीब ही बहुत जादा तो गरीब ही अपने आप में खतरा है आप गरीब रहोगे तो आप मतलब अपनी जीवन को सही से जी नहीं पाऊगे तो यहाँ पर ऐसी चीजों की बात करते है military threat के अलाबा किसके अलाबा military threat के अलाबा जो threat आते हैं हम non-traditional में count करके चलेंगे तो notions of security में आपको देखने हूं मिलेगा दो notions होती है एक तो होती है traditional notion जिसमें हम external और internal देखेंगे external मतलब border के बाहर यह border पर internal मतलब border के भीतर हमें क्या खतरा है और दूसरा non-traditional notion तो आज जो lecture हैसमें हम सिर्फ external जो factor and traditional security का इसको हम cover करेंगे तो इसकी शुरुआत करते है traditional notions और traditional notions में हम देखेंगे external notion external को मतलब आप समझी करेंगे भारत के अगर हम बात करें तो मैं देखो इसको भारत के perspective से क्यों बोला हूँ क्योंकि अपने देख से लिंक करके देखो आप जल्दी याद हो जाएगा अच्छी तरह से learn हो जाएगा हालंकि यह वल्ड की book है पर हम अपने हिसाब से देखेंगे अपने इंडिया से लिंक करेंगे तो चीजों को समझना आसान होगा तो external security traditionally means national security of nation मतलब national security मतलब का externally जैसे अपने ये प्यारा भारत है ठीक है और भारत में एक तो हमें चाइना से खत्रा है दूसरा जिससे पाकिस्तान से खत्रा है तो इनसे बचा रहा है अपने आपको इनसे बचाना ही क्या है अपना national security है understood और मैंने starting में बताया कई बार हमारी इनसे क्या होचुगी है जडब होचुगी है लड़ाई होचुगी है traditional notions जो है external इसमें पहला खत्रा है military threat क्या है तो किसी भी देश को सबसे जो बड़ा खत्रा होता है greatest danger होता है वो होता है military threat simple सी बात है तो traditional notion में जो हम लेके चलते हैं सबसे बड़ा खत्रा सबसे बड़ा खत्रा कुंसा है आपका military threat है और the root cause of this danger is other country military threat किस से अपनी military से नहीं तूसरे देश की military से हमें खत्रा रहता है क्योंकि वो जो दूसरा देश है ना कई बार हमें दराता धमकाता रहता है कि देखो भाई हम तुम पर attack कर देंगे जैसे पाकिस्तान की हमारी लड़ाई चलती रहती है हालंकि पाकिस्तान की इतनी उकात नहीं है कि अब हमको मतलब कुछ कह भी सके है अब तो हम उसको कितनी बार आप पता ही है कितनी बार हम उसको कूट चुके हैं पाकिस्तान इतना ज्यादा खत्रा नहीं है हाँ बड़ चाइना डेफिनेटी हमारे लिए खत्रा है चाइना से महार भी चुके है बड़ इस्टिल आप देखो चाइना भी अब हम से ड़ता है क्योंकि हमने अपने आपको पहले से बहुत ज़्यादा पावरफल बना लिया है एकोनोमिकली भी और मिलिटरी भी ठीक है तो यहाँ पर बात करें कि जो मिलिटरी थ्रेट का जो खत्राय को किस से आता है दूसरे देश से आता है तुरंत लिंक करो दूसरे देश मतलब हम अपने इंडिया के बहुत है उसी को हम सोबरेंटी भोलते हैं कि भारत के अंदर क्या कानून होगा यह भारत के लोग डिसाइड करेंगे ना कि बाहर के तो देश के अंदर क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए अगर यह पावर देश के लोगों के हाथ में तो इसी को हम बोलते हैं देश क्ति थेच्ट शीजनकेन को बहुत नुक्सान इसा लड़ाय कि कुझन हो अभी आपने देखा हुगा दुनिया भर में दो जगे पर युद्द्दुड्द में न कहिए किया पर टेक किया था कितने सारे लोग मारे गए। फिर इसरा ने रिटेलीड किया बदला दिया और कितने से लोगों को भाँपे खतम कर दिया तो आप देखो यार में दूसरा ख़दरा गया है war है तो कोई भी देश war से war को respond करने के लिए वहां कי जो सरकार होती है उसके पास तीन choice होती है कितनी choice होती है तो तीन choice होती है अगर लड़ाई हो जाती है पहली बात अगर आपको लगए है कि हम बहुत ज़्यादा कम जो रहें सामने वाले से तो बैटर अप्षन होता है भी है Surrender कर दो अब Surrender करने पर दिख्या दिए कि फिर तुमारी मतलब का तहीं हालत कराब कर देता है सामने वाला कंट्री है ना दूसरा तरीका यह होता है कि अपने को attacking side से prevent करो है ना आप चाहें फिर कुछ भी हो जाए है ना कुछ भी हो जाए का मतलब गया है जब आप अपने आपको prevent करते तो नुकसान उधर भी होगा और नुकसान आपकी तरब भी होगा तो तो to prevent other side from attacking by promising to raise the cost of war to an unacceptable acceptable level और बता देना सामने वाले को भी भाई देखो अब तुम अगर चेड़ी रहो यूद तो फिर यह कहां तक जाएगा हम यह कह नहीं सकते तो फिर इसको एकदम next level पर ले जाना next level का मतलब है दोनों तरफ damage होगा जैसे अभी चल रहा है रसिया यूक्रेयन का चल रहा है इस्राइल फिलिस्टीन का चल रहा है है यह दूसरा मतलब situation होगी तो लड़ाई हो रही है या तो surrender कर दो या फिर मतलब कितना नुकसान होगा ना हमें पता ना तुम return back to defeating, defeat attacking forces altogether तीसरा option होता है कि भाई जब reality में war हो जाए तो अपने देश को बचाना सामने वाले country जो है उसके जो objective से उनके जो मनसूबे हैं उनको fulfill होने से रोकना और सामने वाली forces को finally हरा देना यह तीसरा objective होता है ना 1999 में आपको पता हुगा भारत में कार गिल वार हुआ था और हमयारी सेना जो है इसने मतलब पाकिस्तान की सेना पर विजय हासिल कर ली थी तो दो तीन situation है अपने पास लड़ाई हो जाए यहां तो surrender कर दो यह जवाब दो सामने वाले को और तीसरा जवाब भी नहीं उसके objectives को fulfillना होने पाए और सामने वाली सेना को defeat कर देना यह नमबर दो defense, नमबर तीन balance of power और नमबर चार है alliance building तो एक एक करके इनको देखते है एक एक line की definition है debtrence का मतलब क्या है debtrence एक security policy है जहां पर कोशिस की जाती है कि war ना हो war को रोखने की कोशिस की जाती है इसको बोलते है debtrence अब practically इसको मैं समझाता हूं मालो दो व्यक्ति है just imagine एक ये व्यक्ति है A और एक ये व्यक्ति है B है ना एक के पास suppose pistol है क्या है pistol और इनको पास pistol नहीं है तो यह बार बार इनको दमकाएंगे pistol पर और इनसे अपने मर्मानी करेंगे तो debtrence की policy क्या कहती है अगर सामने वाले पर पिस्तोल है ना तो तुम भी pistol ले आओ जैसे ये है तो तुम भी इनको क्या दिखा दो पिस्तोल दिखा दो ताकि सामने वाला फिर आपको डराए दी तो भाई सिंपल सी बात है सामने वाले पर जो हत्यार है वह हत्यार तुम रख लो इसी को बोलते है और ऐसा होगा तो क्या होगा सामने वाले को पता है अगर मैं इसको पि तो आप उसको मतलब डराओगे धंकाओगे अगर जो हत्यार आपके पास है सामने वाले के पास ही वही हत्यार है तो फिर वह आपसे लड़ेगा नहीं तो मतलब आपने क्या कर लिया बहुर को फिर्वेंट कर लिया तो यह ऐसी पॉलिसी है जहां पर कोशिस की जाती है बहुर test कर लिया, तो यह कैसी policy है death rinse की, तो कई बार हम जब उनको धंकी देते हैं, तो भो भी हमें धंकी देते हैं या वो हमें धंकी देते हैं, तो हम भी देते हैं nuclear मतला वैपन चलाने की, हालांकि भारत में पहले ही टेस्ट कर लिया था 1974 में, टोबार किया था 1998 में और हमने क्यों किया क्यूंकि चाइना ने 1964 में न्युकुलियर टेस्ट कर लिया था इसलिए 1974 में भारत को करना पड़ा दूसरा है आपका डिफेंस वो पॉलिसी है जहां पर कोसिस की जाती है वोर को लिमिट करो या खतम करो इससे सम्मंदित है दिफेंस मतलब वचाब करना यहां तो war को रोकना या फिर खतम करना तीसरी policy है balance of power दो सकती है एक तरफ मालो USA है दूसरी तरफ चाइना है तो balance of power में क्या कोसिस की जाती है कि अपनी power को balance करने की कोसिस की जाती है तो balance of power means there should be balance between bigger and smaller countries यहां पर यह कोसिस की जाती है एक balance establish किया जाए बड़े और छोटे देशों के बीच में क्या मतलब है इसका अब balance का मतलब ऐसा नहीं है देखो यहां पर कोसिस की जाती है कि जितनी economy बड़े देश की है उतनी अगर छोटा देश भी अचीव कर लेता है तो सामने वाला डर आएगा नहीं balance और कैसे establish करते है weapons के माध्यम से है न balance of power can be maintained by building up military power as well as economic and technological power तो तीन चीजों से हम क्या कर सकते है balance achieve कर सकते है नमबर एक एक तो अपनी military को दुरस्ट कर गए नमबर दो अपनी economy को दुरस्ट कर गए और नमबर तीन technology को दुरस्ट कर गए तीन चीजे मिलेंगी तो अपने आप balance of power double up हो जाएगा ठीक है और चौथा system में आपका यह fourth component है alliance building अब alliance building क्या होता है alliance का मतलब है भाई गठबंदन करना अगर आपको पता है मालोग कोई देश बहुत ज़्यादा ताकत बर हो गया है और एक दूसरा देश सब अकेला नहीं कर सकता है तो यह क्या करेगा इसी के जैसा interest अगर किसी और का है तो जिनके बिचार एक जैसे हैं उनके साथ यह गठबंदन कर लेंगे और फिर इसको रोखने की कोईसिस करेंगे बड़े देश को अब यहां पर मैं प्रैक्टिकली बात कर रहा हूँ अभी 21st century में सबसे वड़ा खतरा बन गया भाईसा अब यहां पर चाइना खतरा बन गया है है ना चाइना बहुत तेज गती से क्या कर रहा है ग्रो कर रहा है इसलिए मैं एक प्रैक्टिकल एक्जामपल आपको यहां देना चाहूँगा बुक में तो नहीं है एक क्वेड नाम का ग्रोप है Q-U-A-D क्वेड ग्रोप में क्वेड का मतलब ही होता है चार देश है एक तो है USA दूसरा है इंडिया तीसरा है आपका जापान और चौथा है आपका आउस्ट्रेलिया तो चार देश हैं क्वेड में कौन-कौन से देश है नमबर एक USA नमबर दो इंडिया नमबर तीन जापान नमबर चार आस्ट्रेलिया यह चार देश मिलके इन्होंने एक क्वेड गुरूप बनाया और यह मतलब एक आलाइंस बना लिया और यह क्यों बनाया चाइना को कंटेन करने के लिए चाइना को रूपने के लिए यह होता है आलाइंस विल्डिंग अब आपकी बुक में कौन सा एक जांपल दे रखा उसको भी मैं बतायता हूँ अगर आपने कोल्ड वर बड़ा हो तो उसमें आपने देखा हुआ नाटो एक आलाइंस बना किसका यूएसिक के जो मतलब आलाइस यूएसिक जो कंट्रीस थे उन्होंने क्या बनाया आलाइंस ऐसी यूएससर जो हुआ करता था उसने बनाया था वर्सोप प्रेक्ट है तो ये भी अपने-पने क्या आए आलाइंस है अब आपको समझ में आया हुआ तो एन आलाइंस is a coalition of states that coordinate their actions to depend against military attack तो आलाइंस क्या है एक states का कॉलिज है states मतलब यहाँ पर states का मतलब है countries countries मिलके क्या करते है coalition बना लेते हैं और आपस में एक दूख coordinate करते हैं ताकि अपने आपको दूसरे देश के जो military attack है उससे बचा सेगे these alliances are formalized in written treaties and are based on identification of whom constitute the trade ये जो aligns होते हैं देखने को मिलेगा ये treaties के रूप में convert हो जाते हैं जब बनते हैं तो ये मतलब पूरा एक document sign होता है कि ये countries मिलके aligns sign कर रहे हैं जैसे NATO बना फिर Warsaw Pact बना comment करके बताओ कब NATO बना और यहाँ पर threat को identify किया जाता है कि खतरा क्या है जैसे में अभी बता है क्वेड किस लिए बना चाइना को रोखने के लिए NATO किसको किस लिए बना था USSR को रोखने के लिए Warsaw Pact किस लिए बना था USO को रोखने के लिए understood तो ये alliance किस लिए बना जाते है कि इनमें common threat को पहचाना जाता है कि हाँ भाई तुमारे लिए भी threat है हमारे लिए भी threat है तो मिलके हम एक alliance बनाते है ताकि सामने वाले country को रोख सके ठीक है alliances are formed by the countries to increase their power simple सी बात है याँ जब चार देश मिलिंगे तो यहाँ चाय ना अकिला बढ़ जाएगा तो power इन चारों की बढ़ जाएगी ठीक है alliance जबना जाते है ताकि power बढ़ाई जा सके दूसरे देश की तो लामे alliances are formed on national interest and can be changed when national interest changes बहुत important बात है alliance जो बनाई जाते है वो national interest के आधार पर बनाई जाते है ऐसा नहीं कि हम किसी के साथ भी दोस्ती कर लें भया इसके पीछे हित होता है राष्ट्रे हित होता है राष्ट्रे हित के आधार पर alliance बनाई जाते हैं और समय आता है कई बार तो हम alliance change भी कर लेते हैं national interest के आधार पर अगर मान लो आपको देखो 1971 की जब लड़ाई हुई थी तो USA पाकिस्तान के साथ था किस के साथ था पाकिस्तान के मगर आज अगर हम बात करें 2024 की बात करें तो USA जादा साथ देता है किसका इंडिया का साथ देता है understood एक जमाने में USA बिल्कुल खिलाब हो गया था हमारे 1971 में है तो नेशनल इंट्रेस्ट के आधार पर अलाइंस बनाए जाते हैं यहाँ पर कोई emotions काम नहीं करते हैं अगर कोई चीज़ जरूरी है तो हम किसी के साथ भी जोड़ सकते हैं यह होता है नेशनल इंट्रेस्ट अब यहाँ पर USA का ही एक्जमपल दे रखा है कि 1980s का जब टाइम था तो USA ने सपोर्ड किया था इस्लामिक मिलिटेंट को अफगानिस्तान में Soviet Union के खिलाब जब Cold War चल ला था मगर जब US पर अटेक हुआ अलकाइदा के द्वारा ओसमा बिल्लादिन जब लीड कर रहे थे टेरिस्ट अटेक हुआ था 11 September 2001 को 9-11 का अटेक भी बोलते है 9-11 का अटेक तब USA को पता चल गया कि यार ये तो मतलब बहुत डेंजरस हैं तो USA ने के खिलाफ हो गया एक जमाने में USA ने को सबड़ कर रहा था जब इनकी Soviet Union से लड़ाई चल ली थी जब खुद बेन पर अटेक हुआ टेरिस्ट अटेक हुआ तो USA ने के खिलाफ हो गया ठीक है और लास्ट में एक important note किसी भी देश को traditional notion of security के आधार पर जो सबसे बड़ा खतरा होता है वो होता है military threat ठीक है तो आज के lecture में बस हमने देखा traditional notion जो है external देखिए हमने और next वीडियो में internal देखेंगे फिर हम non-traditional security देखेंगे और एक-एक topic करके हम सारे topic clear करेंगे और last में आपको इनकी सब की एक combined video मिल जाएगे और एक आपके लिए request है भाई अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो please subscribe lucky education और अपने दूस्तों के साथ share करें enjoy करें ठीक है बहुत बहुत दन्यवाद Hello everyone, welcome to lucky education और last lecture में हमने chapter number 5 start गया था class 12 की political science का जिसका नाम है security in contemporary world आदुने की योग में सुरक्षा और last video में हमने discuss किया था कि security क्या होती है किसी भी external threats है जो मतलब freedom मिलती है that is called security और उसमें security की दो notions को हमने discuss किया था एक तो है traditional notion और दूसरी है non-traditional और हमने last वाले lecture में ही traditional notion में external notion हमने देखी दी traditional मतलब पुरानी जो मतलब परंपरा से हमें सबसे बड़ा खतरा किसका है पारंपरी खतरा पारंपरी खतरा हमें military का सबसे ज़्यादा खतरा होता है किसी भी देश को जो traditional notion के आदार पर जो सबसे बड़ा danger होता है that is military threat कोई दूसरे देश की military हम पर attack ना करते हैं वो सबसे बड़ा खतरा होता है तो last वाले lecture में हमने external threat को हमने discuss किया था आज हम traditional notion में हम देखेंगे internal threat को कि किसी भी देश को internally पारंपरी ग्रूप से क्या समझ्चाएं आती है तो इसको हम discuss करेंगे traditional notions internal और last lecture में भी मैंने आपको बताया था कि कि किसी भी देश की security कोई भी देश दो तरह से ज़्यादा चिंतेत रहता है एक तो अपनी external security को लेकर और दूसरा अपनी internal security को लेकर external मतलब बॉर्डर की security बॉर्डर पर जो security चाहिए that is called external अब बॉर्डर पर किस से security चाहिए simple सी बात अपने पड़ोसी देशों से खासकर जो ज़्यादा अपसे तागतवर बनते जा रहे है उनसे चाहिए अब internal का मतलब क्या देश के बीतर ही कुछ लोग ऐसे होते है जो देश को तोड़ने की बात करते या अपसमें लड़ जाते हैं तो वो है हमारा किसमे internal माजाएगा गरेलू मामले कई बार गरेलू मामले ज़्यादा डेंजरस होते हैं बाहरी मामलोगे आप देखो मैंने लास्ट लेक्चर में यह बताया था कि हमारी इंडिया की पड़ोसी देशों से तीन-चार बार लड़ाई हुई है जैसे 1947-48 में अपनी किस के साथ हुई थी पाकिस्तान के साथ फिर 1965 में पाकिस्तान के साथ फिर 1970 में पाकिस्तान के साथ और 1999 में पाकिस्तान के साथ इसके अलाबा छोटी मोटी चलती रहती है और दूसरी हमारी लड़ाई हुई किस के साथ चाइना के साथ 1962 में तो ये गिनी चुनी लड़ाई हैं अपनी, मगर आप देखो यार, जब से देश हमारा आजाद हुआ है, हमारे देश के अंदर ही कुछ लोग ऐसे हैं, जो लगातार देश को टूड़ने की बात करते रहते हैं, और लगातार कहीं न कहीं किसी न किसी स्टेट में कुछ गठना बनाने की बात की जाती है, कई बार साउथ मेंड़ेबांड होती है, भहिया धरवडिस्तान बना दिंगे, साउथ कंटरी बना दिंग गलग से, है न, इधर वाले रीजन में जैसे कुछ खालिस्तानी एलिबेंट है, वो कहते हैं कि पंजाब वाला जो रीजन है, इसमें इं अलग अलग religion के लोग होते हैं वह आपस में लड़ जाते हैं तो ऐसे करके जो है यह तो 24 inटो सब्सक्राइब जब तक है जान तब तक पर चलता ही रहता है ना तो यह internal ज़्यानल जगड़े न यह ज्यादा डेंजरस होते हैं किसी भी देश के लिए और कई वार ऐसा भी देखा गया है कि बाहर के देश बड़े स्वाद लेते हैं वह इसे आप दूसरों के मावलों में इंटरफेर करके जैसे कोई बाहर का चाइना है चाइना एक ऐसा देश जो और ज़्यादा ग्रेव हो जाती है और ज़्यादा खतरनाक हो जाती है तो चीजों को ऐसे समझना है आपको राइट तो इंटरनल में आप समझे होंगे आंतरिक मतलब हम इसकी बात कर रहे हैं चो पारंपर ग्रूप से हैं ऐसा नहीं कि यह आज कल में ही अभी हाल फिलाल मे चलती है तो चलती है तो शुरू करते हैं चैटरी तो ट्रेडिशनल सिक्योटी मस्ट कनसर इटसल विड इंटर्नल सिक्योडी ज convention में बात करते हैं तो एक्स्टरनल सिक्योटी तो चलौ मोडर किस ambhi देश के अंदर की सic्योटी भी उतनी जादा जरूर होती जरूरी होती है देश के अंदर का low and order maintain रहना उतना ही ज़्यादा जरूरी है जितना border पर बाहर की मतलब security पर हम ज़्यादा फोकस करते हैं तो internal security depends upon internal peace and order internal security में हम फोकस करते हैं कि देश के अंदर का मामला के सरा आए एकदम सांत रहे यहाँ पर कोई disturbance ना आए यहाँ पर कोई देश से अलग होने की बात ना करें और एकदम सारी चीजें बिलकुल maintain रहें कोई दिक्कत ना आए इस society और इस nation cannot be secure if there is a violence or threat of violence within its border तो कोई भी society कोई भी देश जब तक सुरक्षित नहीं रहेगा जब तक उसके border के भीतर violence अगर है अगर वहाँ पर कोई समश्या है violence की तो वो सांती से नहीं बढ़ सकता आप ऐसे समझवार आपके पडोसी से ज़्यादा आपके घर में सांती रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो घर बड़ी जल्दी तूड़ जाता है बिखड़ जाता है तो घर की चीजें घर में रहनी चाहिए और ज्यादा फैल नहीं नहीं चाहिए जगे जगे पर आपको देखने को मिलता है कहीं पर मतलब सिविल बौर हो जाता है कई सिविल बौर का मतलब है उस देश के लोग ही आपस में मतलब भिढ़ जाते हैं और कई बार ऐसा होता है उस देश के लोग ही उसकी सरकार के खिलाब हो जाते हैं जिसे आपने टैंथ में बढ़ा होगा, 2012 में भी आपने देखा स्री लंका के केस में, स्री लंका में जो टमिल्स हैं और से नहेला लोग है आप सम्हें भिड़ जाते हैं, कहीं पर military googa का मतलब है, वहीं की वहीं की सरकार के खिलाब, वहां की जो आरमी होती है वो स्वावकार के खिलाब हो जाती है सरकार को हड़ा देती आशार। इससे आपने देखने को मिलेगा जब इंटर्नल सिक्रटी के लिए सबसे बड़े खत्रे हैं वह यह सारे खत्रे एक साथ यहां पर लिख दियें पहला है सिविल बार में अभी बताया जब देश के अंदर ही दो गृप आपस में बढ़ जाते हैं चाहिए दो गृप हो यह सरकार यहां के लोग आपस में बढ़ जाते हैं देश को लड़ने लग जाते हैं तो बरबादी निश्चत है internal racial conflict race के आधार पर अलग-अलग ethnicity के अलग-अलग race के अलग-अलग type के जो लोग होते हैं, group होते हैं, वो आपस में बढ़ जाते हैं, अपने आपको superior बताते हैं, दूसरे को inferior बताते हैं, तो ऐसे भी लड़ाई हो जाती है, recently मनीपुर में ऐसा आपने देखने को मिला, मनीपु किसी के मतलब पहकावे मा के हतियार उठा लिए, और सरकारी जवानों पर ही वो मतलब अटेक करने लग जाते हैं, प्लस नक्सलाइट जो रीजन है भारत के हैं, अचतिस गड़ और आपका आंदरप्रदेस, इसके लावा उरीज़ा है और जहारखंड, बिहार, बेस्ट बं वहां की मिलिटरि होती हैं, वह जाती हैं और सरकार को हटा दीती हैं, जैसे में अभी करेंट में एक्जामपल बदा था, अभी भी सर्kg कर लेना, म्यानमार में मिलिटरी रूल चला लाए, मbi्यानमार में डेमोकरेटिकली ऐलेक्टेर गृष्मेट इलेक्टेड गॉ़र्मे इए मंहें होनी की बाद करते हैं जिसे हैं बारते हों चाहिए करदे में यह खो का रियल मीनिंग है तो यहां पर सेपरेटिजम की डिमांड होती है यह एक थ्रेट है इंटरनल है ना रीजनलिजम कई बार छित्रवाद होता है ना कई आपने सुनवागा नौर्थ वरसे साउथ नौर्थ के ऐसे लोग हैं साउथ के लोग हैं एसा नहीं करना चाहिए मैं सब भारती हैं सब इंडियन हैं तो कई बार रीजनलिजम पर बहुत जादा फोकुस होता है रीजन के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन करते हैं लोग बाग यह भी बहुत ज्यादा डेंजरस है कई बार जैसे आपने साउथ में सुना हुआ नौर्थ इंडिया से लोग जाते हैं तो वहां पर थोड़ा ऐसे कमेंट कर देते हैं कि नौर्थ के लोग जादा कम एजुकेड़ हैं और यहां पर मतलब टॉइलेट साप करते हैं या तुछ काम करते हैं तो यह थोड़ी सी गलक चीज़ है ना सिंपल सी बात है सब लोग काम कर रहे हैं तो अच्छी बात है कुछ लोग जो अभी मिलिटेंट की बात करी थी तो जो कुछ गुरूप होते हैं जो सरकार की खिलाब हो जाते हैं बिद्रो करने लग जाते हैं यह भी एक अपने आपने डेंजरस सिच्वेसन हैं यह सब किस सब आ जाएंगे इंटरनल सिक्योर्टी के लिए ठ्रेट है यह यहां पर सिविल बॉर्ड लंबे समय तक चलाता यहां पर एक लीडर था प्रभाकरन जब उसकी डेथ हुई थी तब जाके यहां पर खतम हुआ नहीं तो जब से श्रीलंका आजाद हुआ था तब से श्रीलंका में 1948 से लेखें 2009 तक यह सिविल बॉर्ड चलता रहा कितने ल अधर्णिल्स थ्रेटें यह भाई माववादी सरकार के खिलाब हो जाते हैं 3 years from Myanmar's military coup को मतलब है यह मयंमार के बारे में अभी आपको बता रहा था तो military को आता है तो यहां पर भी आप देखो सरकार जो है military चला रही गए यहां पर यह देखो आप Maricom appeals Maricom कहां कि मडीपुर की है Maricom है सब जानते होंगे तो यह कह रहेंगे भईया मडीपुर जल लाए मेरे स्टेट को बचाओ कांडी हैल्प तो मडीपुर में भी कुछ ट्राइप से आपसे में बढ़ जाती है तो यह भी एक internal security का example है है ना some European powers continue to worry about violence in their colonies from colonized people who wanted independence आप देखो एक जमानिम जैसे इसको इंडिया से लिंक करते हैं इंडिया में आपको पता है इंग्लेंड का रूल चलता था इंडिया वास colony of England तो इंडिया में कई बार आवाज होड़ती थी internally कि भाई हमें आजादी चाहिए तो इंग्लेंड इस चीज़ को लेकर बड़ा परिसान रहता था क्या रहता था परिसान रहता था तो यह भी ऐसी चीज़ें और इंडिया आजादी वह आपको पताई होगा देखो जब तो हम अपने हग के लिए लड़ रहे थे मगर आप देश बन गया तो देश कंदर अब को उर्पियन पावर्स की तरही थे जब देश आजाद हुआ हमारा 1947 में देश आजाद हुआ और Second World War आपको बता है 1945 में खतम हुआ था तो Second World War के बाद आपको देखने हो मिलेगा दुनिया में दो पावरफुल कंट्रीज निकल के आते एक तो है USA और दूसरा है USSR तो जैसे ही म बोला गया Cold War कब तक चलता रहा 1991 तक Cold War चलता रहा USA Galak Gang USSR Galak Gang और अंदर अलग समस्यां चल नहीं थी जैसे आपने इंडिया वाले चैप्टर में पढ़ा होगा फस्ट वाले चैप्टर में चैलेंजेज बेफोर दा नेशन विल्डिंग मतलब चैलेंजेज ऑफ नेशन विल् रहे थे इस कंट्रीज ऑलसो फेश्ट प्रों बिदिन लाइक सेपरेटिस्ट मूमें विच वांटेट्ट तो फॉर्म इंडेबडनेट कंट्रीज एक्जामपल खालिस्टान मूमें इंडिया इन इंटें इंटिनिया इंटेंटिय चैप्टर यह जो देश आजब हुए थे सब्सक्राइब दुनिया बर में जितने भी आर्म कंफ्लिक्ट हो रहे हैं हतियारों को लेकर लड़ाई चल रही है हतियारों से लड़ाई जो हुरही है उसमें 95% तो भै इंस्टर्नल एक्स्टरनल तो हैं इनहीं इसने नहीं इंटरनल मैंने भी बताया थे सुरुवात में कि दू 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 इसे को बीच में लड़ाई तो बहुत कम होती है मगर इंटरनल ही तो हमेशा चलता रहता है कुछ ना कुछ इसलिए कोशिस करनी चाहिए कभी भी देश के खुलाब नहीं जाना चाहिए थोड़ी इतनी तो देश वक्ती होनी चाहिए कि रख शरद्दा होनी चाहिए ठीक है ज्यादा बटने में कोई फायदा नहिए पाकिस्तान आपको बताए 1947 वह बट गया था उसके बात वह नहीं मत एक्सेप्ट करो आगे बढ़ो बजाए हमें अलग होने के अपने चीजों को एक्सेप्ट करना चाहिए और अपने आप पर फोकस करना चाहिए फिर करें 1946 से में 1991 से कि संक्या देख़्ए देखने को मिलेगा स्विल बॉर्च में आज देखा आप डुनिया भर ने किसी भी देश में ओर एक्सिलब्र बॉर्च चला था emists है और ऑफका शर्कार जोग अ स्सक्या सपाल सबस्क्राइप मिद्ध्र BLvt और रोला जाते हैं सरकार से अलब होने की बात करते हैं तो यह civil war और यह इतनी सारी चीज़ें यह नहीं होने चाहिए मगर क्या करें हो रहें तो यहां पर बताया जा रहा है कि 95% तो जितने भी conflict है उसमें internal war देखने को मिलेंगे चैनल है Lucky Education इसको जोइन कर लें यहां पर मैंने प्लेइलिस्ट की लिस्ट बना रही है क्लास्ट विलिस्ट की और आप देख सकते हो हिस्ट्री की यह अलग से है पॉल्टिकल साइंस की दो प्लेइलिस्ट है चोग रफी की दो प्लेइलिस्ट है एक एक बुक के साब से और वन से यह सबसे बड़ा जो थेट वो था आपका मिलिटरी थ्रेट मतलाब हमको मिलिटरी से या दूसरे देश की मिलिटरी या वार इंस सबसे जादा खतरा रहता है खास का traditional notion में अब एक नया concept है non-traditional notion ऐसा नहीं है किसी भी देश को या वहाँ के लोगों को सिर्फ military से ही खतरा रहता है ऐसा नहीं है 24 into 7 हमें मतलब दूसरे गिसकी जहना attack कर देगी बस यही भाईया humans को इसके लाबा कुछ और चीजों से भी खतरा है मतलब जितने लोग हमारे war या military attack इन सब चीजों से ना मरते उतने उनसे जादा कई गुना जादा लोग मर जाते हैं किसे non-traditional जो threats हैं उनकी बज़े से मर जाते हैं नए नए जो threats डबल अप हो रहे हैं उनकी बज़े से मर जाते हैं बढ़ बार आती हैं इनकी बज़े से मर जाते हैं तो यहांपर उन्ही चीजों को discuss किया जा रहा है तो क्या आता है non-traditional notion में पहली बात यह है तो non-traditional जो notion है security यह military threats से पर एक ही बात है अलग बात है और यहांपर कई सारी चीजों को इंक्लूड करते हैं उन चीजों को इंक्लूड करते हैं जिससे human existence को खत्रा आ जाए या human का जो existence है उन खत्रे में पड़ जाए मतलब insert आप कह सकते हो यहां पर military threat के लाबा वाकि जो चीजें जो human के existence को खत्रे में डाल दें उन सब चीजों को करते हैं खासकर यहां पर non traditional में दो चीजों पर जादा फोकस रहता है नमरे human security और दूसरा global security एक तो हम इंसान की security को बात करते हैं और दूसरा global level पर हम security की बात करते हैं सबसे पहले हम देखें कि human security में हम क्या पढ़ते human security में क्या है non traditional threat के लाबा human security का सिंपल सा मतलब है भाई कि humans को प्रोटेक्ट करना राधर देन protecting state देखो state को प्रोटेक्ट करना वो दो डेफिनेटी ट्रेडिशनल नोशन है state मतलब जैसे अपना प्यारा भारत है भारत की boundaries को internally और externally secure करना यह हम भारत की boundary को secure करने भारत मतलब हम स्टेट की protection कर रहे हैं यहां पर करें state को छोड़ो भाई पहले यहां पर स्टेट से पहले हमें लोगों को प्रोटेक्ट करने की जरूर रहता है स्टेट तो अपना चलो ठीक है वो traditional notion हो गया जहां पर हम internet external दोनों लेबल पर प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो यहां पर ज्यादा फोकस किस पर रहता है non-traditional security में लोगों पर ज्यादा फोकस रहता है यह जो security का concept है यह कहता है कि जो threat agenda है जो खत्रा है इंसानों को खत्रा है उसमें military threat के लावा हमें और भी चीजों को add करने की जरूरत है जैसे hunger disease natural disaster यह जो है यह बहुत सारे लोगों को किल करती है इतने लोग तो हमारे terrorism और genocide की बज़े से नहीं मरते और war की बज़े से नहीं मरते जिससे ज्यादा कई कुना ज्यादा लोग तो हमारे hunger disease natural disaster से मर जाते हैं देखो आतंकवादी गठना कभी कबार होती है war कभी कबार होते है genocide मतलब एक बड़े label पर नरसंगार जो है यह भी कभी कबार होता है यह daily गठना है नहीं होती है यह मतलब अपना traditional thread है मंगर यह तो ही normal है day to day आप चाहिए बचारे भूके सी होते हैं कितने सारे लोग बीमारीयों की बज़े से मर रहे हैं कितने सारे लोग कहीं पर disaster आ जाती है कहीं पर flood आ रही है कहीं पर earthquake आ रहा है कहीं पर सब्सक्राइब toxic सकते हैं प्रत्यक आपने सबस्ते हैं इंसां को सोर्ट ऑप रणे की जरूरत है मतलब चौप देना पहुजाता जरूर यह प्लस यूमन डिगनिटी को कोई खत्रा ना पहुचा है जो इनसान की एक मतलब गरीमा है उसको भी कोई खत्रा नहीं पहुचना चाहिए उसको देफिनियटि हakes पेपकोकस करना चाहिए उसकी फूटकस करना शूर्ट पर जान देनी की जरूर त्व草र्स्यां की इस समय बहुत निकल कहाई थी कौन को सी ग्लोबल थ्रेट निकल गए जैसे नमबर एक ग्लोबल अबार मिग आपको पताईए जब अर्थ का टेम्परचर नॉर्म टेम्परचर से पढ़ने लग जाए तो उसको मुझते हैं ग्लोबल अबार मिग तो इसको पचासों नुकसान होगा वहम एक बीमारी जिस बज़े से होती है वो एक वाइरस है उस वाइरस का नाम है यहां पर 1990 में ऐसा कॉंसेप्ट आया कि भाई देखो अब हमें ग्लोबल सिक्योटी पर जिहान देने के रुपत है जब आप सिक्योर करोगे तो एक फिर फैलने लग जाएगा तो यहां पर मतलब एक ग्लोबल सिक्योर्टी की बात हुई थी राइट अब यह ऐसी समझ्या है इनको अकेले कोई नहीं रोक सकता है इंडिया चाहे तो अकेला नहीं रोक सकता है इंडिया चलो ठीक है पॉल्यूशन कम करेगा देगा थे स्यूत्यस है ना ग्री नहाँस गेसे को कम कर देगा क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग के लिए क्रिज़ फैला रहा है तो वह एंग कर सकते हैं तो ऐसी प्रोब्लम्स को डील करना है तो वह यह थे सबी देशों का साथ चाहिए तो ही solve कर सकते हैं Otherwise हम ना तो इन बीमारियों को रोख सकते हैं नई गलोबल वर्मिंग को रोख सकते नही climate change को रोख सकते नही the terrorism को रोख सकते international level पर हमें corporation चाहिए ही चाहिए हर देश का हमें इसमें साथ चाहिए तो ही हम इन चीजों को अलग कर सकते हैं ठीक है तो इसलिए सभी countries को अगर इन समस्याओं से deal करना है तो एक साथ हाना पड़ेगा एक साथ लड़ना पड़ेगा then only we can resolve these problems right example दे रखा कि अगर global warming बढ़ती है तो इसकी वज़े से क्या होगा प्रतिव का अगर लेवल बढ़ा पानी का ओशन का लेवल बढ़ा तो इसकी बज़े से 20% जो बंगलादे से वह उसमें बाड़ा आ जाएगी पूरा की पूरा मालदीव डूप जाएगा आदे से ज़्यादा थाईलेंड की पॉबलेशन डूप जाएगी just because of global warming तो सोचो global warming कितनी ज़्यादा dangerous problem है कि मालदीव तो पूरा खतम थाईलेंड आदे से ज़्यादा खतम हो जाएगा डूप जाएगा और 20% से ज़्यादा आ अपड़ेगा global cooperation की जरूरत है then only हम मतलब इन चीज़ों को minimize कर सकते हैं तो बस आज की लेक्षर हम इतना ही और एक important information class 12 की history, politics और जोग्रॉफी तीनों की यहां पर playlist है complete video में आपर डाल रखें और one sort videos की भी अलग से playlist आ रखें साथ की साथ में हमारे जितने भी वीडियो जा की education और आज का topic है हमारा traditional security and cooperation यह जो topic है आपका class 12 की political science वो का आपकी है contemporary world politics chapter number 5 हमारा चला है security and contemporary world इस chapter में अब तक हमने traditional notion and non-traditional notion of security इसको cover कर लिया है तो आज हम देखेंगे only traditional security में कैसे हम cooperate कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि मतलब हमीशा युद्धी या हमारे पास यह option होता है व work हम preventive कर सकते हैं cooperate भी कर सकते हैं दो सेना है आपस में cooperate कर सकते हैं ठीक है तो universally ऐसा माना जाता है कि कि किसी भी country को war पर कब जाना चाहिए आप सोचो अगर कोई country लडाई करने जा रहा देखो लडाई तो यार last option होता है सुरू-सुरू में हर country को को सिस करनी चाहिए यार war न concept है universally accepted concept है कि war पर तो हम तभी जाना चाहिए जब हम मामला self-defense का आगया हो कि भाई अब तो बात बनेगी नहीं अब तो अपने आपको protect करना जरूरी है और साथ के साथ में अपने लोगों को protect करना जरूरी है especially from genocide लग रहा है आपको कि जब दूसरे देश की आर्मी आपके द country कव वर्क की condition choose करेगा कव वर्क करेगा तो पहला तो एक तो self-defense वाली situation हो दूसरा आपने लोगों को बचाना हो किसे genocide से genocide का मतलब क्या है बहुत बड़े लेवल पर जो हत्या की जाती लोगों की उसको क्या होते है genocide बोलते है आर्मी जोको हमेशा कोसिस करनी चाहिए जब भी हम लड़ाई करें या कोई भी देश की आर्मी लड़ाई करें उसको कोसिस करनी चाहिए जो अनार्म लोग है अनार्म मतलब जिनके पास हत्यार नहीं है उनकी killing नहीं करनी चाहिए या surrendering competence का मतलब गया है कि सबोच एक देश दूसरे देस के आर्मी पर मतलब दो देसों के आर्मी आपस में लड़ रही है एक देस के आर्मी ने सरेंडर कर दिया जो सरेंडर कर दिया तो फिर उसको मारना नहीं चाहिए मतलब यह ऐसा मतलब ऐसा कहा जाता है कि आर्मी को कम से कम इन दो चीजों पर ध्यान देना चाहिए चब भी लड़ाई हो अगर लग राए कि सामने किसी के पास अत्यार नहीं तो उनको नहीं मारना चाहिए तूसरा अगर सामने वाली आर्मी के जो मतलब कोंबेटेंटे कोंबेटेंटे का मतलब लड़ने वाले जो लोग हैं सैनिक हैं अगर उन्होंने सरिंटर कर दिया उस केस में भी उनको मारना नहीं चाहिए force का इस्तेमाल तो सिर्फ तभी यूज करना चाहिए जब सारे की सारे alternative fail हो गया हो दो देश आपस में मतलब force का इस्तेमाल कब करें जब पहले तो सुरू-सुरू कोसिस करनी चाहिए कर कोई matter है तो उसको बातचीत करके सुल जा ली जाए सबसे बेस्ट तरीका होता negotiation करना की बातचीत करो athlete dialogue करो आपस में मतलब दो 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 देशों के अलग-अलग label पर क्या होने चाहिए बातचीत होने चाहिए जब सारे options fail हो जाए तो ही force का इस्तिमाल करना चाहिए तो ही मतलब हमें work option opt करना चाहिए traditional view of security should include all other forms of cooperation traditional जो view है हमारा security का इसमें और भी cooperation के forms है ये जो उपर हमने discuss ही है तो चलो है ही इसके लावा कुछ और भी है जैसे disarmament arms control, confidence building ये कुछ ऐसे तरीके है जिसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं war को award कर सकते हैं और दो देस आपस में एक दूसरे के साथ cooperate कर सकते हैं तो एक है करके discuss करते है disarmament, नाम से पता चला है disarmament का मतलब है अपने हत्यारों को त्याग देना, disarmament एक ऐसा system है यहाँ पर states को कहा जाता है, states मतलब countries को का जाता है, कि आपके पास जो weapons है, कुछ special weapons जहें उनको आप त्याब दो, give up कर दो है न, ताकि mass destruction से बचा जा सकता है special kind of weapon का मतलब क्या है ऐसे weapons जिसे mass destruction हो चकता है mass मतलब बहुत बड़े level पर लोगों की जहान जा सकती है बहुत बड़े लोगों पर, बहुत जादा लोगों को मतलब कतल किया जा सकता है मारा जा सकता है, destroy किया जा सकता है ऐसे weapons, जिसमें especially nuclear weapons important है nuclear weapons होगे, chemical weapons होगे biological weapons होगे ऐसे weapons का तो आप कतल इस्तिमाल ना करो, तो ये क्या कहती है desire moment का system क्या कहता है ये कहता है कि states to give up सारे states को कहता है कि आप मतलब कुछ special weapons होगे उनको आप त्याग दो for example, दो convention sign हुई पहली ये biological weapon convention ये 1972 में आई थी तूसरी ये chemical weapon convention ये 1992 में आई थी इन्होंने क्या किया जितने भी biological और chemical weapons है इनका production और इनका possession दोनों को ही बेहन कर दिया कि आप जिस देशने भी treaty को sign कर लिया इसका मतलब ये है कि ना तो वो biological weapon बनाएगा और ना ही उनको रखेगा दोनों को इन्होंने क्या कर दिया बेहन कर दिया तो ये एक example है किसका disarmament का आप बाइलोजिकल वेपन आप समझते हो ना बाइलोजिकल में जिसमें वाइरस वेक्टिरिया इन सारी चीज़ों को spread कर देते हैं तो बड़े लेबल पर लोगों की हत्या होती है आपने क्रिस मूवी देखियो हो तो क्रिस मूवी जो वाइरस पहल जाता है ऐसे वेपन्स को हम बोलते हैं वाइलोजिकल वेपन कंविंशन मतलब वाइलोजिकल वेपन्स बोलते हैं बहुत बड़े लेबले नुक्सान पहुचा सकते हैं तूसरा केमिकल वेपन्स होते है जिसमें केमिकल्स का इस्तिमाल किया जाता है युद्धिये दोरान ठीक है तो इन दोनों को ही बेन कर दिया गया डिसार महमेंट के थाइग बोथ कंवेंशन्स इंक्लूड़ेड ओल ग्रेट पावर्स इन कंवेंशन्स में आपको देखने को मिलेका ज्यादतर महासक्तिया ज्यादतर जो पावर्फुल कंट्री है इसका हिस्सा है मगर दो सूपर पावर यूएस और यूएससर यस वोवियत यूनियन यह नहीं चाहते थे कि केमिकल वेपन्स जो है इनको मतलब त्याग आ जाए तो देखो यही तो दिक्कत है बड़े बड़े देश नहीं चाहते को वैसे तो मतलब दूसरों से कह रहे हैं ग्यान दरेग भई आप मतलब इन वेपन्स को मत यूज़ करो खुद मतलब त्याग नहीं देख नहीं दूसरों से मतलब मना कर रहे है तो यहाँ पर यह चीज़ आपको देखने को मिलेगी जातर ग्रेट पावर्स ने तो इनको त्याग दिया और इन ट्रीटीज को साइन कर दिया बाइलोजिकल वेपन कनवेंशन और केमिकल वेपन कनवेंशन मगर जो यूएस और यूएस से सारे यहनोंने ना तो केमिकल वेपन्स ना ही नुगलर वेपन्स इनको त्यागा ठीक है दूसरा तरीका है आम्स कंट्रोल आम्स का मतलब हत्यारों पर कंट्रोल तो आम्स कंट्रोल रेगुलेट्स एक्विजीशन और डवलप्मेंट ऑफ वेपन्स arms control कहता है कि भाई देखो आपको जादा से जादा हत्यार नहीं रखते हैं और नहीं जादा से जादा हत्यारों का development करना है ठीक है इसमें एक treaty sign की गई थी anti ballistic missile treaty ABM 1972 में treaty आई थी और ये treaty कोशिस करती है और ये कहती है कि US और जो USSR है या Soviet Union ने ये ballistic missiles को इस्तिमाल नहीं करेंगे nuclear attack करने के लिए न तो anti ballistic missile treaty 1972 ट्राइटू स्टॉप यूएस और यूजिंग बैलेस्टिक missiles और ये डिफेंस सील्ड तो लॉंच नुकलियर अटेक करने के लिए ballistic missile का इस्तिमाल नहीं किया जाएगा तो को missile actually क्या होती है आपको पता है जैसे मालों बैलेस्टिक missile क्या से होती है यहां से अगर मालों missile को लॉंच करना है जैसे यह लॉंच हो रही है यहां target है तो इनको पहली तो यह टालगेट फिक्स करते हो और यह ऐसे जाती है एक फिक्स पाथ में जाती है ऐसी मिसाइलों को मुझते हैं वैलेस्टिक missile जो एक फिक्सट पाथ फोलो करती है तो यहां पर वैलेस्टिक मिसाइल के यूज का मना किया गया इसपेशली नुकलियर अटेक करने के लिए इडिड अलाव बोत कंट्रीज टू डिप्लॉए वेरी लिम्टेड नमर ओफ डिफेंसिब systems और यह arms control करता है कि देखो आप अपने डिफेंसिब सिस्टम तो रख सकते हो अपने बचाब के लिए आप मतब वैपन्स रख सकते हो बट लिमिटेड बहुत कम क्वांटिटी में रखने ऐसा नहीं बहुत ज्यादा क्योंकि आप अगर ज्यादा रखोगे तो दूसरा दे और ऐसे वैपन्स बढ़ाने की होड लग जाएगी जो कोल्ड वर के दोरान हमने देखी कोल्ड वर के दोरान यूस एंड यूससर दोनों में ही होड लग गई थी इनको देखकर बाकी दिसों में भी मोटीवेशन मिलता है वह भी वैपन्स को घटा करने लग जाते जो स्ट्रेजिक आम्स लिम्टेशन ट्रेटी स्ट्रेजिक आम्स लिम्टेशन ट्रेटी सेगंड इस्ट्रेजिक आम्स रिडेक्शन ट्रेटी स्टार्ट नुक्लियर नॉन प्रॉलिफ्रेशन ट्रेटी ऑफ नैंटीन सिक्टीए यह कुछ ऐसे ट्रीटीज है जो उन्होंने आ एन पीटी ट्रीटी के बारे में आपको पताएं पहली बात आप जहार रखोंसल इसमें पांच पर्मानेंट डिम्बर हैं आप सबको पता हुआ यूए से फ्रांस यूके बृत यूके के वाद आपका रॉषिया और चाइना पांच पर्मानेंट मेंबर इसके ना पहले मतलब रसिया नहीं था पहले USSR हुआ करते था मगर 1991 जब USSR टूड गया तो यह सीटी कि इसको मिल जाती है रसिया को तो NPT treaty क्या कहती है कि यह जो पांच परमानेंट मेंबर है न यही nuclear weapon रखेंगे और कोई नहीं रखेंगा अब यह तो डिस्क्रिमिनेटरी हो गई न तो इसको भारत ने भी सायन नहीं किया बस इतना याद रखना देखो तो NPT एक arms control treaty है जो nuclear weapons के control को acquisition को control करती है acquisition मतलब उनको रखने को लेकर control करती है कि आप nuclear weapons नहीं रख सकते हैं अब यह treaty क्या कहती है यह देखो इसमें बड़ी important चीज़ है कि ऐसे दिस जोनों ने 1967 से पहले nuclear test कर लिया है और nuclear weapons बना लिये हैं वो तो nuclear weapons को रख सकते हैं मगर इसके बाद ना तो कोई nuclear test करेगा और जो weapons है उनको वो त्याग देगा तो भाई NPT जो है यह मतलब nuclear weapons को इसके बात करती है बजा इसके यह limit करने की बात करती है कि भाई कौन-कौन से दिस nuclear weapons रख सकते हैं तो इसनों क्या लगा दिया कि 1967 से पहले जिन देशों ने nuclear weapons टेस्ट किया था और यह चाहते थे हैं भाई हमने तो अब डवल अब कर लिए अब को यह और डवल नहीं करेगा हम ही रख सकते हैं बाकि नहीं रखेगा तो अर यह दो डिस्क्रिमिनेटरी हो गई ना खेर आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं किन-किन देशों ने कब-कब नुकुलियर टेस्ट किये थे ठीक है तो USA ने आपको बता ही 1945 में हेरोस मनागा साब की पर बोम गराय पीफाइब यूनाइटेड नेशन्स सीकुर्टी काउंसिल के परमानेटे में पर हैं तो NPT ट्रीटी क्या कहते है कि 1967 से पहले जिन देशों ने नुकुलियर वेपन्स को टेस्ट किया वही देश नुकुलियर वेपन रखनी और कोई नहीं रखेगा तो इंडिया ने भी त् कर लिया था 2006 और 2017 में ठीक है तो यह कुछ ऐसे कंट्री जे जिन्होंने नुकुलियर टेस्ट कंड़क्ट की हैं तो यह ट्रीटी आपको समझ मागे तीसरा तरीका है ट्रेडिशनल सीकुर्टी में कॉपरेशन का कॉंफिडेंस विल्डिंग कॉंफिडेंस मतलब दो देश जैसे इंडिया और चाइन आपस में एक दूसरे के साथ इंफोर्मेशन सेयर करेंगे एक दूसरे के साथ मतलब बातचीत करेंगे एक दूसरे के साथ मिलिटरी को लेकर इंफोर्मेशन सेयर करेंगे अगर मिलिटरी एक जगे से दूसरी जगे मूब कर रही है तो जानकारी ताकि दूसरे को यह ना लगे कि यार यह हम पर अटेक कर दिंगे और पता चला कुछ misconception को लेकर आपस में लड़ाई हो जाए ठीक है तो ट्रेडिशनल सीक्योडी एक्सेप्ट कॉंपिडेंस विल्डिंग एज means of avoiding violence confidence विल्डिंग एक ऐसा तरीका है जिसके माध्यम से हम violence को avoid कर सकते हैं मतलब warlike situations को हम control कर सकते हैं यह ऐसा process है जहां पर country आपस में आईडिया सेयर करती है information सेयर करती है अपने rivals के साथ rivals मतलब जो बिरू दी है पिर है ना चाइना कर आवल इंडिया और इंडिया का राइबल चाइना तो यह आपस में एक दूसरे के साथ information सेयर करते हैं क्या सेयर करती है जैसे अपने दो दोनों देश आपस में एक दूसरे को बठाते हैं कि हमारी military intentions क्या है हमारे plans क्या है खेर यह तो कागज़ों में दिखी हुई बात है रियल्टी में कोई अपनी military intention नहीं बताता है ठीक है यह तैल इच अदर अबाउट था काइंड ओफ फोर्स दे पज़ेज और डियर डिप्लॉइमेंट अब वो एक दूसरे को बताएंगे हमारी force कहां कहां पे लगी हुई है हमारे पास कौन कौन से weapons है अगेन इन रियल्टी पूरी बात कोई आपस में एक दूसरे साथ सेयर नहीं करता है हाँ थोड़ी बहुत information exchange होती है और इससे फायदा यह होता है कि दो देशों में सांती थोड़ी बनी रहती है उनको यह नहीं लग नहीं है तो सामने वाले देश को लगता गयार भाई यह तो अंपर अटेक करने वाले कुछ बड़ा होने वाला है तो पहले ही बता दो देखो भाई हमारी से नहीं बस ऐसे ही training के लिए सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब लगी एजुकेशन यहां पर क्लास 12 की हिस्ट्री जोग्रफी पॉलिटिकल की प्ले लिस्ट दे रखी है इन प्ले लिस्ट को चेक करें और आप इनको यहां से वीडियो देख सकते हैं तो थेंक यू थेंक यू थेंक यू सो मच कीप लर्निंग की बेंजूएंग इंग विए जूएंग और आज का जो टॉपिक है अमारा वहां न्यू सोर्सेस ऑफ थ्रेट विए कबरिंग क्लास 12 पॉलिटिकल साइंस शेप्टर नॉमर फाइब हम कबर कर रहे हैं सिक्योटी एंड कंटेंप्रेडी वर्ल्ड वो के आपकी क्लास 12 की पॉलिटिकल साइंस की कंटेंप्रेडी वर्ल्ड पॉलिटेक्स ठीक है तो आज का जो टॉपिक है न्यू सोर्सेस ऑफ थ्रेट इससे पहले के सारे टॉपिक में अल्री कबर घरा चुका हूं ठीक है तो एक तुमने देखा था ठेट में रहते हैं इस नियूटियुमन दिखेंगे तो पहला जैश सब्सारे ने चैलेंजे इंसान के सामने आगे हैं तो पहला चैलेंज्येग्स में terrorism दूसरा है threat to human rights तीसरा है आपका global poverty फोर्थ है आपका migration और fifth है health epidemic तो ये पांच ऐसे threat हैं जिनको हम categorize कर सकते हैं new sources of threatmen को categorize कर सकते हैं एक एक करके सब को हम देखेंगे सबसे पहले हैं terrorism जिसको हम बोलते है आतंक बाद आप सबने इसके बारे में सुना होगा और भारत तो इसका बहुत ही जादा मतलब इस प्रकार से हम कह सकते हैं victim रहा है terrorism का ठीक है Mumbai ताज होटल वाला आपने देखा हुआ इस पर movie जी बनी हुई है और अमिर का भी इसका मतलब एक victim रह चुका है इवन पाकिस्तान जो देश है इसको मतलब ऐसा कहा जाता है पाकिस्तान कहा जाता क्या है मतलब भारत में terrorism को फैलाने का पूरा पूरा credit को जाता है पाकिस्तान को जाता है तो terrorism क्या है इसमें होता क्या है मतलब कोई भी country चान बुज़कर किसी दूसरे देस को destabilize करने की कोशिश करता है, दूसरे देस को मतलब वहाँ पर उनकी economic activities को उनकी normal life को disrupt करने की कोशिश करता है, और वहाँ पर दैसत, वहाँ पर डर का माहुट create करने की कोशिश करता है, तो terrorism क्या एक weapon है, एक tool है, एक मतलब तरीका है जिसके मादम से अपने देश को कोई दागर देश चाहे, जैसे पाकिस्टान चाहे, तो दूसरे देश को यह क्या करते है, हमेसा वहाँ की activities को disrupt करने की कोशिश करते है, तो terrorism refers to systematic use of brutal violence that creates an atmosphere of fear in the society, तो मतलब यहाँ पर क्या किया जा रहा है, violence का एक systematic तरीक से जो हैं, अब जरूरी नहीं है, आपके मतलब एक ही देश में मतलब आप terrorism फैलाओ, terrorism में आपको देखने हो मिलेगा, लोग जो है, एक से ज़्यादा देश के लोगों को, एक से ज़्यादा territories को, यह मतलब involved कर सकते हैं, ठीक है, it is used for many purposes, इसका बहुत सारे परपज होते हैं, पर मेल परपज हो रहता है, political, religious परपज, जैसे terrorism में, यहां पर इन का परपज है को, इसलाम religion को मतलब बहुत जादा प्रमोट किया जाए, तो मतलब religious region भी हो सकता है, और दूसरा इसमें political region भी होता है, political region की भाई सामने वाले देश को ग्रो मत करने दो, ठीक है, civilian targets are chosen to terrorize public and use this as a weapon against national government, यहां पर जादतर terrorist के दवरा क्या कोशिस की जाती है, कि ऐसे targets को attack किया जाए, जहां पर civilian लोग जादा रहते हो, आम जनता जादा रहती हो, ताकि वहां पर नुकसान जादस जादा पहुँचाए जाए, तो civilian targets इसमें मतलब जादतर चूज किया जाते जाते हैं, ताकि public में डर का माहुल create किया जाते हैं, और इनहीं को एक weapon की तर इस्तेमाल किया जाता है, टेररेजिम में क्या क्या हो सकता है, कौन को सी activity जाती है, plane hijack करना है, इसका एक एक जाम पले, trains में, कैफेज में, मार्केट में, जो भी भीडबार वाले लाकें, crowded place, य महाँ पर 11 September 2000 को कैसे लगते है, 9-11, 9 का मतलब month और 11 का मतलब date है, तो 9-11 की जब USA में गटना हुई थी, terrorist attack हुआ था, USA में, तब से इनों ने थोड़ा जादा ध्यान दिया, USA government ने, किस पर terrorism पर, ठीक है, से पहले बहुत जादा serious नहीं लेते थे, तूसरा threat है, human rights, human rights के human rights को मतलब हम classify कर सकते हैं, तीन category में, number 1, political rights, political rights में आपके freedom of speech, assembly यह आजाएगा, economic and social rights, जिसमें आपका रोजी रोटी के sources आजाएंगे, lively hood के sources आजाएंगे, समाज बरहने के rights आजाएंगे, और right of colonized people, of ethnic and indigenous minorities, जिन लोगों को बड़े देशों को तारा colony बनाए गया था, त हम के पास भी क्या है, rights हैं, तो ऐसे तीन category में divide कर सकते हैं, बड़ दुक्की बात यह कि, अभी तक कोई मतलब ऐसा fix, हमने मतलब rules नहीं बनाएं, कि क्या करना चाहिए, गर violation हो जाए, तो human rights का है, there is no agreement on which set of rights should be considered as universal human rights, पहली बात तो आज तक हम इसी conclusion पर निकल के नहीं आए और क्या rules of action होंगे, in case of, अगर violation होता है, तो violation होता है, तो हमें क्या करना है, और क्या human rights होंगे, तो यह अभी भी decide करना बाकी है, 1990 में आपको देखने को मिलेगा, first girl war हुआ था 1990 में, और इराक ने invade कर दिया था, कुवेट को, पर्सियन गल्प में एक चोटा सा देश है कु पर कुवेट में, दूसरा genocide in Ravanda, Ravanda में genocide हुआ था, यह genocide word तभी आए न, यह समझे लो, बहुत बड़े level पर नरसंखार, क्या हुआ था, नरसंखार हुआ था, तो इराक ने invasion कब किया था, यह चीज़ आपको ध्यान रखने है, 1990, 1991 में, इराक ने कुवेट पर हमला किया थ तो बहुत सारे लोग यहां मारे गेते हैं, रवांडा में genocide हुआ था, रवांडा genocide, you understand, genocide रवांडा मतलब है, रवांडा country है, कहां पर पढ़ता है, अफ्रीका में आता है, रवांडा country, लगवाग लगवाग यह सब बताते हैं, यहां पर civil war हो गया था, और आठ लाग से ज आठ लाग से जादे लोग मारे जाते हैं, तो इसलिए बोलते हैं genocide, बहुत सारे लोग मारे गेते हैं, इंडोनेशन मिलिटरी किलिंग आफ पीपल इन इस्ट तिमूर, इस्ट तिमूर में आपको भी दिखांगा, इंडोनेशिया की बगल में यह चोटा सा देश है, जैसे म लेट टुड़ डिवेट देट युएं शुड इंटरफियर तु स्टॉप हुमर राइट सब्यूज, अब यहां पर आपने देखा कई देशों ने दूसरे देशों में जाके मतलब वहां के लोगों को मारा है ना, इराक ने गुसके कोवेट में कोवेट में को मारा है, जि इजराइल और फिलिस्तीन का इसू चला है, यहां पर बहुत सारे लोग मारे जा रहे हैं, कई हजार लोग मारे जा चुके हैं अब तक है ना, फिलिस्तीन में इजराइल के दोरा, तो मतलब यह भी एक एक्जामपल है, यूमन राइट का, तो ऐसे मियार मतलब अपना जो मत पूटी सी जगह आपको देखेगी, तो इसमें यह सेडेड वाला पोर्चन है, इसको हम बोलते हैं, इस्ट तिमूर है, इसमें मतलब मतलब इंडोनेशिया का यह चोटा सा इस्ट तिमूर है, तो इस्ट तिमूर करके यहां पर एक कंट्री है, दिली इसकी केपिटल है, तो यह पूरा की पूरा अफ्रीका का मेप है, और यहां पर आपको मिलेगा रवांडा, रवांडा के आसपास कुछ कंट्री आपको देखने को मिलेंगे, जैसे बुरुंडी, उगांडा, कीनिया, तो यहां पर यह रहा आपका रवांडा, यह बुरुनी, यह उगांडा, और है Black Sea और यहां पर यह वाला जो एरिया है इसको हम बोलते हैं पर्सियन Gulf यह इरान है ना इरान यह इराक है तो इराक ने कोवेट पर हमला कर दिया था और यह रेड में जितने भी कंट्री दे रखें इनको बोलते हैं Gulf सब्सक्राइब करें तो बता दे ना इराक सवधी अरेबिया कोवेट बहरी कतर यूए वानि आते हैं घ्रव कंट्री में यमन नहीं आता है वस है तो यह वाला भी मैप थोड़ा ध्यां रखना है अगला प्रोब्लम है अगले पचास सालों पर गरीब देश है उनकी पॉबलेशन तीन गुना बढ़ जाएगी जबकि रिच कंट्री की बात करें तो इनकी पॉबलेशन आने वाले फीरेड़े में गटने वाली है तो यह जो बिलू-बिलू दिखा रखें रिच कंट्री जैंकी पॉबलेशन आने वाले समय में गिर जाएगी और रड़ बता रहें यह डवलपिंग कंट्री इनकी पॉबलेशन आने वाले समय में बढ़ जाएगी ठीक है, high perk capita income, low population growth, make rich, state get richer, आप देखो, developed country की एक पहचान होती है, इनकी perk capita income बहुत जादा होती है, प्रती व्यक्ति आये बहुत जादा होती है, population growth यहाँ पे कम होती है, जिसकी वएसे यह rich country रिच बनते जा रहे हैं, जबकि इन देशों की बात करें, developing countries की तो यहाँ पे perk capita income होती है, population growth बहुत जादा होती है, और ज़्यादा population की वएसे आपको बता है, resources ज़्यादा divide हो जाते हैं, और इतना ज़्यादा development नहीं हो पाता है, जिसकी वज़े से यह गरीब देश और गरीब बनते जा रहे हैं, तो आपको एक चीज जहाँ पर देखने हो बिलेगी, rich, rich होते जा रहे हैं, और गरीब, गरीब होते जा रहे हैं, तो इनके बीच में जो global disparity है, जो disparity ही बहुत जादा बढ़ती जा रही है, northern और southern countries के बीच में, तो इनको बोलते है global north और नीचे वालों को बोलते है global south, ध्यान रखना है global north में और ऑस्ट्रेलिया भी आता है, तो global north कै इसे countries है, rich countries है, developed countries है, और industrialized nations है, इसके opposite, global south में आपको गरीब countries, poor countries देखने हो मिलेंगे, developing countries देखने हो मिलेंगे, high population है देखने हो मिलेगी, और low per capita income देखने को मिलेगी, तो इनके बीच में gap जो है global north और global south का बढ़ता ही जा रहा है, प्लस आपको ये भी देखने हो मिलेग ये है कि Japan में population कम हो रही है, Australia में population कम हो रही है, तो ये developed country जो आपको देखने हो मिलेगा, population क्या होती है लगाता है, decrease होती होती हो रही है, यह एक्जामपल करका है, for example, most of the world's armed conflict now take place in sub-saharan Africa, Africa का जो sub-saharan part है, Africa के जस्ट नीचे वाला part है, वहाँ पर बहु सारे armed conflict होते हैं, क्योंकि गरीबी की बज़े से, अफरीका का जो sub-saharan region है, जैसे अगर मैं अफरीका का यहाँ एक map बनाऊँ, तो यह बनेगा अफरीका, तो यह नीचे वाला जो region है, इसको बोलते हैं, sub-saharan region, सहरा के नीचे, ऊपर आपको पता है, सहरा के नीचे वाला region है, sub-saharan, बहु लोग जो हैं लगाता लड़ाईयां चलती रहती हैं, और चितने लोग पूरी दुनिया में मारे आ रहे हैं, वार्स में, उससे ज़्यादा लोग तो अकेले साहल region में मारे जाते हैं, क्यों गरीबी बहुत ज़्यादा है, लोग लड़ते रहते हैं, आपसमें, civil war चलते रह गरीबी होने की बज़े से लोग जो हैं नॉर्थ में माइगरेट कर रहे हैं, और इसकी बज़े से political tensions भी बढ़े रहे हैं, यहां पर साउथ में जब tensions बढ़ेंगे, तो लोग माइगरेट करेंगे दूसरे ज़ग बढ़ जाएगे, अगला नया threat है हमारा migration, माइगरेशन का कुछ conditions ऐसी हो जाती है कि लोगों को निकलने के लिए मजबूर कर जाता है कि इस जगे को छोड़ के चले आओ, जो place of origin है वो less attractive लगता है, यह होते है full factor, कुछ दूसरी जगह पर कुछ ऐसी conditions होती है जो आपको खीच लेती है अपनी तरब के और यह बेटर चीज है, यहां आप आजाओ, ठीक है, तो migration की बज़े से भी, migration भी अपने आपने बहुत बड़ी समश्या है, तो poverty in south, large scale migration to north and in search of better life and greater economic possibilities has created international tensions, तो आपको देखने को मिलेगा, कई ज्यादा गरीब होने के बाएसे south, south मतलब global south की बात की जा रही है, लोग जो है better opportunity के लिए, ज्यादा economic opportunities के लिए north की तरफ migrate कर जाते हैं, उससे international tensions बढ़ रही है, international law and conventions, distinguish migrant and refugee, migrant और refugee में बिलकुल differentiation की डिटी कह गया है, कि क्या अंतर है इन में, ठीक है, तो आपको याद होना चाहिए, कि migration, migrant और refugee में क्या अंतर है, तो migrant का मतलब तो बहुता है, जब सोचो, आप अपनी मर्जी से, आ आप मालों इंडिया में रहते हो, आप अपनी मर्जी से कहां चलेगे, आप USA में चलेगे, तो आपको बोलेंगे migrant, आपने अपनी मर्जी से घर चोड़ा है, तो migrant are those who leave their home, home nations, voluntarily, अपने home country को वो अपनी इच्छा से चोड़ जेते हैं, तूसरा refugee, refugee में आपने सुना हुआ, इ उपर oppression किया रहा है, उनको persecution किया रहा है, उनको परिसान किया रहा है, तो रोहिंग्या मुसलिम से भाग वाकि इंडिया में, वांगलादिस में, स्रीलंका में, ऐसे जा रहे हैं, तो जब लोग अपनी मर्जी से ना जाएं, और उनको मजबूर किया जाएं बहां से भागने और refugee है ना, तो refugees are those who are forced to escape their homes, और those who flee from war, natural disaster, or political persecution, है ना, States generally accept refugees, but do not accept migrants, States refugees को accept कर लेते हैं, migrants को आसानी से accept नहीं करते हैं, इसलिए migrants के अलगरूल होते हैं, एक definition है हो रहा है, internally displaced people, ठीक है, सबोज कोई व्यक्ति यहां माहराष्ट में रहता है, और वो just imagine job के लिए कहां चला जाता है, तमिल नाडू में चला जाता है, तो माहराष्ट displaced people, मतलब देश शोडगने जा रहे है, अपने boundary के भीतरी है, तो individuals who left their home, but remain within the national borders are known as internally displaced people, ऐसे लोगों हम बोलेंगे, internally displaced people, अगली सबसे बड़ी समश्या है, हमारी health epidemic, यह तो आपने देखी लिया, कि COVID-19 के दोरान कितने सारे लोगों की death हुई थी, throughout the world, है न, और फिर जितन acute respiratory syndrome, जिसको SARS बोलते हैं, यह दुनिया भर में बढ़ रही है, और क्यों बढ़ रही है, साइथ इसके पीछे region है, migration, business, tourism, or military operations, लोग जो है एक जगे से दूसरी जगे जाते हैं, तो वो बीमारियों को भी ले जाते है, failure of a nation in limiting spread of these disease affect infections in other countries, और जब countries इनको रोक नहीं पाते है जैसे मालों इंडिया से कुछ लोग चायना गए या चायना से लोग इंडिया माये, अगर उनका proper check-up ना किया जाए बीमारी के टाइम पे, तो इसकी बैसे बीमारियों और बढ़ जाते हैं, infections और बढ़ जाते हैं, अकेले 2003 में आपको देखने मुलेगा, 2003 तक लगबग 4 कर percent case अकेले कांगे, अफ्रीका कांगे, अफ्रीका में इतने सारे case क्यों आरे हैं, क्योंकि अगें वहां पे ज़्यादा awareness नहीं है, गर इभी बहुत ज़्यादा है, तो ध्यान नहीं देते हैं, और बाकी बचे कुछे case कांगे हैं, इंडिया अपना South Asia में ही आता है, इंडिय death rate को कम कर सकती है, मगर अफ्रीका जैसा देश जो, अफ्रीका जैसा मतलब continent जहां पर जो देश हैं, बहुत ज़्यादा गरीब हैं, तो उनके लिए expensive हैं यह ना, कुछ नईरी disease आजकल मतलब market में आ गई है, Ebola virus, हंटा virus, hepatitis C, COVID-19, और जैसे पुरानी disease भी हैं, आजगी data में tuberculosis, malaria, dengue cholera, यह जो पुरानी disease हैं, इन्होंने अपने आपको ऐसा develop कर लिया, कि इन पर दवाईयों का असर नहीं पड़ता, तो इन्होंने क्या develop कर लिया, drug resistant form कर लिया, drug resistant form का मतलब है, आप सोचो, dengue की दवाई पहले तयार कर लिया आपने, आप dengue का जो, मतलब, cause करने वा बीमारिया आई रही हैं, तो यह अपने आप में कुलमला के दोरों ही dangerous हैं, नई बीमारिया भी dangerous हैं, और पुरानी भी अपने आप में dangerous हैं, इसलिए कहते हैं, कि जो medicines हैं, वो doctor की prescription के आदार पर ही लेनी चाहिए, so there is a need for international cooperation to handle health epidemics issues in better way, तो अगर health epidemics के issues गो कर बढ़िया त अब बीटेन का यहां पर एक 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 जांपल दे रखा है, अंग्रेजों का एक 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 जांपल दे रखा है, बीटेन का, बीटेन है लॉस्ट बिलियोंस ओप डोलर्स ओंकम दूरिं मैड काव डिजीज आउट ब्रेक, एंड वर्ड फ्लूट्स, टेट सट डाउन सब्लाइ जो पॉल्टेरी एक्सपोर्ट फ्रॉम एसियन कंट्रीज, मतलब बीटेन में क्या हुआ एक बीमारी फैली, मैड काव डिजीज, डिजीज का नम क्या है, मैड काव डिजीज, नियूरोलोजिकल डिसोडर है, जो जानवरों में होता है, 1980s की बात है, 1980s और 1990s में फैला था, लगवग लगवग 4,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 लिजोगरफी की ब्लेइस्ट है यहां पर वन्सोट वीडियो की भी ब्लेइस्ट मेन अलग से बना रही है तो आप देख सकते हो प्लेइस्ट में जाके और अपना कूर्स यहां से कर सकते हो और एक बहुत इंपोर्टेंट एक मतलब रिक्वेस्ट भी आप से कि प्लीज सब्स वेल्कम तु लख्की एजुगेशन और आज हम देखेंगे कॉपरेटिव सिगर्टी एंड इंडिया सिक्यर्टी स्टेड़ेजी यह दो टॉपिक देखेंगे इसके बाद यह चेप्टर अपना कम्प्लीट हो जाएगा उसको हम बोलते हैं कॉपरेटिव सिगर्टी कुछ समस्यां ऐसी होती है जिनको कोई अकेला देश डील नहीं कर सकता है ठीक है अगर हम बात करेंगे आज की डेट में सबसे बड़ी समस्या क्लाइमिट चेंज क्लाइमिट चेंज एक ऐसी समस्या जिसकी बहुत जादा समस्या पूरी दुनिया में समस्या आ रही है आप सब लोग जानते होंगे टेरेजम एक ऐसी समस्या है जिसको एक देश डील नहीं कर सकता है इसके लावा और भी बहुत सारी जैसे आपने देखा को कोबिट-19 एक ऐसी बीमारी थी जिसको एक देश अकेला डील नहीं कर सकता है तो इसी चीजों को डिल कर सकें तो जहांबम मतलब हमें इंट्रनेश्नल कोपरेशन की जरूरत पड़ती है जहांब कई सारे से कुर्ट्रीज मिलके लिए मतलब प्लेज करते हैं प्रितिक्या लेते हैं तो ऐसी सीग्योरी हुँ क्या बोलते हैं और और टिक है बी की हो यहां पर आपको कॉप्रेशन की जरूरत बढ़ेगी ना कि कुछ चीजें ऐसी होती है जहां पर मिलिटरी की जरूरत नहीं पड़ती है आप कॉप्रेट करोगे तो चीजें बेटर हो सकती है मिलिटरी फोर्स की जरूरत परती है जब आपको human rights का मतलब enforcement करना हो या फिर terrorism से लड़ना हो मगर मिलिटरी की कोई जरूरत नहीं होती है अगर आपको गरीबी से लड़ना है, migration को manage करना है, refugee की समस्चा को deal करना है, epidemics को control करना है तो यहां पर military की जरूरत नहीं है, यहां पर ऐसी समस्चा को deal करने के लिए आपको चाहिए cooperation, बहुत सारे देश, बहुत सारे organizations, मिल जूलकर ही इन समस्चा को दूर कर सकते हैं, cooperation चाहे वो bilateral हो, दो देशों के बीच में हो, regional हो, किसी एक particular region में हो, जैसे हम भारत जो है अपन पर हो सकता है, दो देशों के बीच में, एक region के बीच में, एक continent के बीच में, या पूरी दुनिया में मतलब cooperation कर सकते हैं, ठीक है, अब cooperation किस type का होगा, वो डेबेंड करता है खतरा किस type का है, threat किस type का है, और क्या country बाकिए में चाहा रहे, उनकी इच्छा है, कि वो मतलब cooperate क करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, और क्या country मतलब respond कर भी रहे या नहीं कर रहे हैं, तो सारा केल cooperation का depend करता है, सामने वाले के country के mood पर, as well as क्या वो बाकिए में उस चीज़ को लेकर serious हैं या नहीं है, cooperative security जो है, इसमें कई सारे players involved होते हैं, चाहे वो national हो या फिर international हो, ठी organization, world bank, IMF, ठीक है, ये दुनिया पर में cooperative security involved होते हैं, इसके लावे बहुत सारे NGO जो हैं, जैसे amnesty international, red cross, private foundations, charities, church, religious organizations भी आते हैं, trade unions आते हैं, associations, social and development organizations आते हैं, कई सारी personalities हैं, जिन्होंने भी cooperative security को आगे बढ़ाया, cooperative security में अपना योगदान दिया, कई देशों को बोला कि भा बहुत famous हैं, comment करके बताओ, यार नेसल मंडिला कहां के थे, ठीक है, mother Teresa, cooperative security जहां रखना, कई बार, कई बार ऐसा होता है, कई समश्यां ऐसी होती हैं, जैसे मानलो, terrorism का मामला है, है या मनलो, कहीं पर human rights का violation हो रहा है, बहुत ज़्यादा हालत करा हूँ रही है, कहीं पर security के group में, ठीक है, to deal with the government that kill their own people, ignore the misery of their population, international community may have to sanction the use of force, अगर यार कोई देश की सरकार, अपने ही देश के लोगों को मार रही है, लोगों कोई मतलब बहुत ज़्यादा हलत खराब कर रही है, लोगों की condition कराब है, ध्यान नहीं दे रही है, तो ऐसी सरकारों के खिलाफ, international community च जो violence है, international terrorist के खिलाब भी इसको मतलब यूज किया जा सकता है, एक topic और है अपना, India's security strategy, भारत की क्या security strategy है, ये topic और बचा हुआ, इसको भी deal कर लेते हैं, भारत की security strategy, अब देखा, इंडिया के सामने भी दोनों तरह की problem है, traditional challenges भी हैं, non traditional challenges भी हैं, traditional threats भी हैं, non traditional threats भी हैं, औ भारत की security की समझ्चा है, internal security की समझ्चा है, और external security की समझ्चा है, तो इंडिया की security strategy है, इसको चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं, या इंडिया की security के चार component है, पहला है strengthening military capabilities, दूसरा है strengthening international norms and institutions, third है meeting security challenges, fourth है development of economy, तो पहला हम देखते हैं, strengthening military capabilities, strengthening मतलब मजबूती परतान करना, मजबूत करना, military capabilities मतलब अपने military को बढ़ाना, मजबूत करना, आप सब को पता है भारत देश जो है हमारा, since independence, we have fought many wars with our neighbors, especially अगर पाकिस्तान की बात करें, तो पाकिस्तान से हमारी 1947-48 में लड़ाई हो गई थी, जिसमें P.O. के चला गया, 1965 में पाकिस्तान के साथ ल 1971 में आपको पता है, बांगला देश का भी जन्म हुआ था, पहले यहां पे East Pakistan हुआ करता था, वो बांगला देश बन जाता है, 1999 में कार गिल बोर हुआ, चाइना के साथ भी हमारी लड़ाई होई 1962 में, तो इतनी सारी समझ्चा हैं, दो परोसी देश हमारे बहुत जादा ख खतरनाक हैं, अब खतरनाक के लिए कुछ है जादा नहीं है, मतलब हर बार पाकिस्तान पिटता है, आज तक जीता तो है नहीं हम से, although हम डिफीट का आगे हैं चाइना से 1962 में, मगर अब पहले से हम बहुत जादा मजबूत हैं, इसका मतलब यह है कि भाई, जब हमारे दुस तो है हमारे नेवर्स के साथ, इसलिए हमें अपने मिलिटरी को मजबूत करना पड़ेगा, और मिलिटरी नहीं, इंडिया को नुकलियर पावर भी डबलब करनी पड़ेगी, यह स्टार्टिंग में इंडिया को समझ में आ गया था, इसलिए इंडिया ने आपको देखा इंडिया ने पहले नुकलियर टेस्ट कर लिया था, हमसे पहले ही कर लिया था, 1964 में चाइना ने नुकलियर टेस्ट कर लिया, तो यार वो डराता हमको, इसलिए हमने 1974 में हमने भी नुकलियर टेस्ट किया था, तो मिलिटरी के अपड़ाना क्यों जरूर यह समझ वाया, पह जब अपने परोशियों ने मतलब न्यूक्लियर वैपन डवलप कर लिए तो हमको भी डवलप करना पड़ा इसलिए हमने पहला न्यूक्लियर टेस्ट 1974 में और सेगंड न्यूक्लियर टेस्ट 1998 में राइस्थान की पोकरण नाम की जगह पर यह किये थे राइट अगला इंटरनेशनल नॉम्स एंट इंस्टिटूशन देखो भारत सरकार की ये भी कोशिस रही है कि इंटरनल तो चलो हम मजबूत कर रहे हैं मिलिटरी को इंटरनेशनल ऐसे एग्रिमेंट और ऐसे डिमों को भी मजबूत किया जाए जो मतलब सिक्योर्टी की बात करते हैं जिससे सब का फायदा है इंडिया नहीं सब का फायदा है बिकोज इंडिया believes in global peace भार्व जो है believe करता है कि पूरे विश में सांती रहे ठीक है इस चीज में हम believe करते हैं और हमारी philosophy भी है बसुदेव कुटम को पूरा विश्व हमारा परिवार है पूरे विश में सांती रहे सरवे भवंतु सुखने इसमें हम believe करते हैं तो इसलिए हम जो international agreements हैं उनमें मतलब believe करते हैं और institutions में भी believe करते हैं और उनको हम मानते भी है ठीक है तो second component of India security strategy has been to strengthen international norms and institutions to protect its security interest तो अपने security interest को बचाने के लिए भारत की strategy है कि international national जो agreement है norms है नियम कानून है treaties हैं उनका क्या करना मजबूत करना और उनका पालन करना इंडिया ने बहुत सारे ऐसे initiatives लिए ताकि ऐसी ऐसे नियम लाया जा सके ऐसे ऐसे treaties बनाई जा सके जो सभी को बराबर rights provide करा है और सब उनको क्या करें oblige भी करें तो इंडिया took many initiatives to bring about a universal and a non-discriminatory non-proliferation regime which will protect all which will provide all countries same rights and obligations with respect to weapons of mass destruction, weapons of mass destruction, nuclear, biological और chemical भारत की ये कोशिस रही है कि अब कोई भी ऐसी treaty लाई जाए देखो पहले एक NPT treaty थी आप सबने सुनागा nuclear non-proliferation treaty ये treaty क्या कहती है कि United Nations के पाँच जो परवानेट मेंबरें वही nuclear weapon रख सकते हैं और कोई नहीं रख लेगा और इसको sign कर रहे हैं अब यार कौन sign कर लेगा तुम क्यों रख रहे हो वही तुम भी अठाओ तो इंडिया कह रहा है हम ऐसी treaty लाने की कोशिस कर रहे हैं हम ऐसे initiatives लाने कोशिस कर रहे हैं चाहें कैसे भी वेपनो nuclear वेपनो वेपनो chemical वेपनो सब के लिए बरावर अ obligations होनी चाहिए डिस्क्रिमिनेटरी नहीं होना चाहिए सब पहलाग होना चाहिए ऐसे सरकार initiatives लेगा रही है भारत के ऐसे मतलब प्रियास है राइट भारत मतलब आरग्यू करता है भारत बात करता है कि international जो new international है economic order वो बिलकुल बरावर होना चाहिए उसमें कोई वेदबाब नहीं होना चाहिए ऐसा नहीं कि दो कंट्री को फायदा कोंच रहा है चार कंट्री को नुक्सान हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए वहां पर equity की ब बरावर्ता की बात की जाए समानता की बात की जाए आपको पता हुआ 1945 से 1995 के बीच में cold war चला था यह ना USA and USSR की बीच में तो भारत ने उसमें रास्ता अपनाया था non alignment का तो हमने non alignment का रास्ता कब अपनाया था जब ब्लॉक politics से बाहर जाने के लिए प्लस ईंडिया ने एक agreement भी साइन किया ध्यां रखना Kyoto Protocol आप सब को पता है किस से संबंधित है ग्रीन हाऊस गैसे को कंट्रोल करने से संबंधित है क्योटो प्रोटोकॉल तो इंडिया ने 160 देशों को जोईन कर लिया और साइन कर लिया Qiyoto Protocol को, ठीक है? Qiyoto Protocol बात करता है Greenhouse Gases को रोकने की और Greenhouse Gases को अगर हम control कर सकते हैं, तो Global Warming को अपनी आप control हो जाएगी, क्योंकि Greenhouse Gases ही responsible है, Global Warming के लिए, Global Warming क्या होती है? अर्थ का temperature जो बढ़ जाता, that is called Global Warming comment करके बताओ green house gases के नाम ठीक है साथ के साथ में भारत ने अपने troops भी बेज़े troops मतलब सेना कहाँ पर United Nations की जो peace keeping missions है भारत उसमें भी अपनी मतलब army को भेजता है और तो और अब तो हमने महिलाओं को भी बेजा है जो UN peace keeping forces है उनको blue helmets के नाम से भी जाना जाता है इसलिए इनकी uniform भी blue रहती है तो भारत ने अब male छोड़ो female को भी यहाँ पर भेज़ना स्टार्ट कर दिया तो यह चीज दिखाता है कि हाम कितना ज़्यादा cooperative security में believe करते है meeting security challenges तीसरा component है भारत की security का कि अपने आपको तयार करना security challenges से deal करने के लिए चाहे वो internal हो चाहे external हो आपको देख आपने पढ़ा हूँ एंडिया वाली book में कि भारत में सुरू से ही since 1947 कई states में कुछ ऐसे militant group रहे हैं जो भारत से अलग होने की बात करते हैं तो ऐसे लोगों से deal करने के लिए भारत ने अलड़ी planning कर रखी है इंडिया की कोशिस है सुरू से ही कि national unity बनी रहनी चाहिए और हम मतलब इन challenges से deal करने के लिए democratic political system अपने आप है हम अलग अलग community अलग अलग गुरुपों के साथ freely मतलब बात करते हैं अगर आपकी कोई समश्या है तो आप बताईए मतलब अपनी मतलब समश्या को ऐसे नहीं military के तुरू या मतलब आप militant बन के मतलब अपनी demand पूरी करवाना चाहते हो that is not possible हम चाहते हैं आप आओ बात करो और even politics में भी आप parts मतलब हम बहुत जादा harsh तरीके से deal करते हैं अगला अपना security अपनी इंडिया की security को strengthen करने का pillar है that is development of economy देखवार किसी भी देश की जब तक economy मजबूत नहीं होगी ना तो कुछ भी मजबूत नहीं हो सकता हम बले कितने भी बात करने military भी तो जब भी मजबूत होगी जब अपने पास पैसा होगा weapons भी अपने पास कवाएंगे जब पैसा होगा nuclear weapons भी कब preserve करके रख सकते हो उनको कब बढ़ा सकते हो जब आपके पास पैसा होगा internal security को भी आगर आपको मजबूत करना है तो you also need money तो सबसे ज़्यादा important है भी एकोनोमी को मजबूत करना तो India's attempt to develop its economy in a way that vast mass of citizens are lifted out of poverty and misery and huge economic inequalities are not allowed to exist भारत का मतलब कोशिस है कि अपनी एकोनोमी को मजबूत किया जाए जादा से जादा जो citizens इनको गरीबी से दूर किया जाए उनकी जो misery है उनकी समस्या है उनसे उनको ऊपर उठाया जाए और जो inequalities है rich and poor के बीच में जो gap है उसको कम से कम किया जाए इन सब चीजों को बिलकुल खतम किया जाए ये भारत की मतलब कोशिस है और ये कोशिस कब पूरी होगी जब हम अपनी एकोनोमी को मजबूत करें और आपको पता ही होगा 1991 में भारत ने LPG reform से लेके आता है इंडिया ना liberalization, privatization, globalization, परपज यही था कि अपनी एकोनोमी को मजबूत कराना हर देश की डेमोगलेटिकल इलेक्टेट गवर्मेंट पर एक दवाब होता है कि भाई वो एकोनोमी करें और साथ की साथ में human development भी करें ठीक है तो अपनी भी सरकार पर एक दवाब है कि भाई आपको development तो लाना है मगर human development को भी लेके आना है आपको growth भी अचीब करनी है human development भी अचीब करना है human development में आपको health, education, basic facilities इन सब चीज़ों पर भी focus करना है ठीक है तो democratic government एक अच्छा तरीका होता है democracy ही एक अच्छा तरीका है जो मतलब ज्यादा security हमें provide करा सकती है तो यहाँ पर आपको मैं बता दूँ आपकी book जो है complete खतम हो चुकी है सारे chapters के वीडियो जो आपका available है ठीक है और playlist में उलड़ी बना चुका हूँ और जितने भी हमारे वीडियो जो आ रहे हैं आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल जो है अपने यहाँ पर link मिलती रहेगी क्लास 12 की history, polity, geography की playlist में यहाँ पर बना रखी है यह history की है, यह polity, polity दो political science की playlist है यहाँ पर दो geography की playlist है और यहाँ पर full full chapters की भी playlist में बना रखी है खुब detailed में वीडियो है आराम से इनको देख सकते हो, पढ़ सकते हो फिर भी कोई topic समझ में आए, तो comment करके बताएं उस पर एक dedicated video बना दी जाएगी so thank you, thank you so much